नमस्कार, मैं doctor Alka Rai, deputy librarian, doctor B R Ambedkar विश्वविद्यालय दिल्ली, आपका इस senior secondary library and information science के इस सत्र में हम बहुत स्वागत करती हूँ। आज का हमारा जो सत्र है वह संदर्भ स्रोत पर आधारित है और यह पार्ट टू है, यानी भाग दो है। पिछले भाग में हमने पढ़ा कि संदर्भ स्रोत क्या होते हैं, उनको कैसे क्लासिफाई किया जाता है, उनका डिवीज़न कैसे किया जाता है, कितने प्रकार के संदर्भ स्रोत होते हैं, और हमने डिक्शनरी यानी शब्दकोश के बारे में सीखा कि शब्दकोश कैसे, कितने प्रकार के होते हैं, उनका क्या गुण होता है जिसके आधार पे उनको हम बांटते हैं। अब अब इस भाग में हम लोग इंसाइक्लोपीडिया यानी विश्वकोश के बारे में पढ़ेंगे, हम एल्मनाक यानी कि पंचांग के बारे में पढ़ेंगे, वार्षिकी के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एनसाइक्लोपीडिया के बारे में यानी विश्वकोश के बारे में बात करते हैं। तो विश्वकोश जो है वह या तो एक पुस्तक या पुस्तकों का समुच्चय होता है, यानी कलेक्शन ऑफ बुक्स, जिसमें ज्ञान की समस्त शाखाओं पर कुछ एक व्यापक क्षेत्रों के साथ सूचनात्मक लेखों को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर यानी वर्णानुक्रमिक रूप से व्यवस्थित किया जाता है। जैसे डिक्शनरी में हम वर्ण के अनुसार उसको अरेंज करते हैं, वैसे ही इसको भी हम लोग अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ही इंफॉर्मेशन को, आर्टिकल्स को अरेंज किया जाता है। जो विश्वकोश है, एक भली भांति व्यवस्थित सामान्य विश्वकोश मानव जाति, मानवीय आस्थाओं, विचारों एवं उपलब्धियों तथा ब्रह्मांड के बारे में तथ्यों को प्रस्तुत करता है। अगर लोगों ने इंसाइक्लोपीडिया अगर देखा होगा तो ब्रिटानिका इंसाइक्लोपीडिया की उसका उदाहरण है, जो कि 30 भाग का एक पूरा कलेक्शन होता है, जो कि अब ऑनलाइन, अब आज के समय में जितने भी ये इंसाइक्लोपीडिया हैं या जो रेफरेंस स्रोत है वो प्रिंट के साथ ऑनलाइन में भी मौजूद हैं। और ये जो रेफरेंस सोर्स हैं ये या आपके ई रिसोर्स भी हो सकते हैं, आपके कोई वेबसाइट भी हो सकती है, जैसे विकीपीडिया है। ऑनलाइन में अगर हम जैसे इंसाइक्लोपीडिया का एक सब्सटीट्यूट विकीपीडिया आया, लेकिन विकीपीडिया को बहुत जो आप कह सकते हैं कि बहुत भरोसेमंद वाला सूचना का स्रोत नहीं माना जाता है, क्योंकि वह ओपन सोर्स है, यानी वो उसमें कोई भी व्यक्ति चाहे तो इंफॉर्मेशन को एडिट कर सकता है, उसमें जाके अपने हिसाब से उसको अपडेट किया जा सकता है। जैसे एक अभी ताज़ा उदाहरण है कि अभी जो क्रिकेट में अर्शदीप जो हमारे क्रिकेट के बॉलर हैं, उनकी विकीपीडिया पे जाकर लोगों ने कुछ एडिटिंग किया था। तो इस तरह की आ, किया जा सकता है, इंफॉर्मेशन को के साथ छेड़छाड़ हो जाती है, तो इसलिए इंसाइक्लोपीडिया को हम लोग सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रेफरेंस स्रोत यानी संदर्भ स्रोत के रूप में इस्तेमाल किया जाता है।
अब संदर्भ स्रोत कितने प्रकार के होते हैं, उनको भी उनकी क्वालिटी, उनके टाइप्स, उनके जो भी उनके गुण हैं उसके हिसाब से हम विश्वकोशों का भी विभाजन किया जाता है। एक होता है सामान्य विश्वकोश जिसको हम लोग जनरल इंसाइक्लोपीडिया कहते हैं, और दूसरा होता है विशेष विश्वकोश जो कि सब्जेक्ट इंसाइक्लोपीडिया, कि वो सब्जेक्ट आधारित यानी विषय आधारित जो इंसाइक्लोपीडिया या विश्वकोश है, और दूसरा सामान्य जिसमें जनरल इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। तो उसके अगर ज्ञान के सभी सामान्य विश्वकोश की बात करें तो ज्ञान के सभी क्षेत्रों से संबंधित, उदाहरण के लिए इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका जिसके अभी मैंने उदाहरण दिया था, उसमें 30 वॉल्यूम का पूरा सेट होता है और उसमें आपको पूरी दुनिया, पूरे ब्रह्मांड की सारी इंफॉर्मेशन ब्रीफली, बहुत आ, मतलब चूँकि रेफरेंस मटेरियल है, रेफरेंस सोर्स है यानी संदर्भ स्रोत है, तो उसको संदर्भ के लिए इस्तेमाल किया जाता है इस तरह के जितने भी आपके स्रोत होते हैं। तो उसमें आपको चाहे वो भारत से संबंधित आपको कोई जानकारी चाहिए, आपको ब्रह्मांड से संबंधित कोई जानकारी चाहिए, आपको सोलर सिस्टम से संबंधित कोई जानकारी चाहिए, या कोई पॉलिटिकल मूवमेंट हुआ है उसके, या कोई जानवर से संबंधित, जंगल से, हर तरह की आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो जानकारी आपको इंसाइक्लोपीडिया से मिल सकती है। विषय विश्वकोश जो सब्जेक्ट इंसाइक्लोपीडिया जिसको हम कहते हैं, या एक विषय या विषयों के समूह से संबंधित जानकारी देते हैं। इसमें आपको किसी एक सब्जेक्ट जैसे encyclopedia of education, encyclopedia of science, encyclopedia of tiger भी है जो छोटे मतलब छोटे लेवल पे बच्चों के लिए मैंने देखा हुआ है। तो उस तरह के बहुत सारे इंसाइक्लोपीडिया जो सब एक या तो एक विषय पे हो सकता है या विषयों के समूह की भी जानकारी देते हैं। जैसे इंसाइक्लोपीडिया ऑफ फिजिक्स है, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ साइंस है एंड टेक्नोलॉजी, ये सब उसके उदाहरण हैं कि जिसमें उस इंसाइक्लोपीडिया में आपको उस सब्जेक्ट से संबंधित क्या प्रोग्रेस हुआ, क्या डेवलपमेंट है, क्या इनिशिएटिव्स हुए, उससे संबंधित जितनी भी जानकारियां हैं वो आपको इस सब्जेक्ट इंसाइक्लोपीडिया से आपको मिल सकता है। दूसरा एक कैटेगरी है ईयर बुक, यानी कि वार्षिकी, जिसका जैसा कि इसके नाम से ही आपको पता चलता है कि वार्षिकी ईयर बुक है जो कि सूचना की एक पुस्तक है जो गत वर्ष की जो भी अपडेटेड इंफॉर्मेशन हो उसको हर साल इसको प्रकाशित होता है। तो जैसे वार्षिकी है, इसको हम कई लेवल पे देख सकते हैं कि जैसे ये अंतर्राष्ट्रीय वार्षिकी भी होता है, राष्ट्रीय वार्षिकी है, विषयगत वार्षिकी है। ऐसे ही अगर आप ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे अगर हम बात करें कि जैसे मान लीजिए कि मैं अपने यूनिवर्सिटी, अपने विश्वविद्यालय की बात करती हूँ, तो doctor B R Ambedkar university Delhi में हर साल एक एनुअल रिपोर्ट निकलती है जो कि हमारे पूरे एक पिछले साल का 2022 में अगर हम पब्लिश कर रहे हैं उस एनुअल रिपोर्ट को, तो 2021 में हमने क्या-क्या किया, हमारे कितने स्टूडेंट्स एनरोल हुए, कितने पास आउट हुए, हमारा बजट कितना था, हम अगर लाइब्रेरी की बात करें तो हमने कितना बजट यूटिलाइज़ किया, हमने क्या-क्या, कितनी किताबें खरीदी, कितने रिसोर्सेज खरीदे, कितना हमारा यूजेज स्टेटिस्टिक्स था कि कितने लोगों ने यूज किया, कितने लोग लाइब्रेरी में विजिट किए, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो होती है वो हम अपने एनुअल रिपोर्ट में देते हैं। तो ऐसे ही इसी तरह की इंफॉर्मेशन, या तो एक उदाहरण था एक ऑर्गेनाइजेशन का यानी एक यूनिवर्सिटी का, बट इसी तरह का जैसे अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे अगर कोई निकलता है इंटरनेशनल ईयर बुक, तो वो हर देश की इंफॉर्मेशन आपको उसमें मिलेगी कि पिछले साल उनका क्या-क्या कार्य किया, उनके क्या डेवलपमेंट थे, उन्होंने किस तरह का प्रोग्रेस था उस देश का, वो सारी जानकारी आपको उससे मिलेगी। फिर राष्ट्रीय वार्षिकी, किसी भारत जैसे भारत का है तो हमें अगर राष्ट्रीय वार्षिकी है तो हमें इंडिया आता है, जो इंडिया 2022 हम देखेंगे, जिसमें हमें पिछले साल की भारत की जो भी प्रोग्रेस है वो पता चलेगी। तीसरी कैटेगरी होती है सब्जेक्ट की, जो सब्जेक्ट ईयर बुक, जिसमें कि किसी सब्जेक्ट का स्पेशल किसी विषय से संबंधित पिछले एक साल में क्या उसका डेवलपमेंट यानी क्या उसका विकास हुआ, उस सब्जेक्ट से संबंधित क्या रिसर्च हुए, क्या उसमें कोई इनोवेशन हुआ, कोई ऐसा कोई और डेवलपमेंट हुआ उस सब्जेक्ट से संबंधित, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको उसमें मिलेगी। ये कुछ एग्जाम्पल हैं ये ईयर बुक्स के। तो द स्टेट्समैन ईयर बुक जो कि इंटरनेशनल ईयर बुक है, जिसमें कि पूरे विश्व से संबंधित आपको जानकारी मिलेगी हर देश के बारे में, आपको अपने देश के बारे में, भारत के भी बारे में इसकी जानकारी मिलेगी और बहुत ही रिनाउंड पब्लिकेशन है यह दुनिया में। और इंडिया रेफरेंस एनुअल 2021 जिसका मैंने अभी पिक्चर लगाई है, तो ये इसमें आपको ये 2022 में पब्लिश हुआ है। अगर आपको 21 का देखना है, इसमें सारी इन्फॉर्मेशन होगी जो 21 में भारत ने कहाँ पे, चाहे वो सेना के क्षेत्र में या वो साइंस के, मेडिकल के, जैसे अभी कोरोना काल था तो कोविड में हमने कितने लोगों का वैक्सीनेशन हुआ, कितने लोगों की डेथ हुई कोविड के कारण, कि तो इस तरह की जितनी भी जानकारियाँ हैं भारत के बारे में वो सब आपको इस इंडिया 2021 में मिलेगा। जो थर्ड कैटेगरी है McGraw Hill year book science and technology, या सब्जेक्ट ईयर बुक है। तो इसमें जैसा मैंने बताया कि हर साल का, जैसे ये 2013 का उदाहरण दिया है इस स्लाइड में, तो इसमें 2013 में क्या-क्या साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में क्या-क्या गतिविधियां हुई, क्या रिसर्च किए गए, क्या उनका आउटकम था और कितना बजट खर्च किया गया, या उससे संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस McGraw Hill year book of science and technology में मिलेगा। और इस तरह के जो रेफरेंस सोर्स या जो संदर्भ स्रोत होते हैं या प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत उपयोगी होते हैं। जो, जो भी विद्यार्थी प्रतियोगिता, प्रतियोगी परीक्षाओं में भाग लेते हैं वो इस तरह की किताबों को, इस तरह के रेफरेंस सोर्सेज को बहुत ज़्यादा उनको मदद मिलती है इनसे।
अब एक नया रेफ अलग तरह का जो रेफरेंस सोर्स है हमारा एल्मेनाक, जिसको हम पंचांग भी कहते हैं, तो यह वर्ष में एक बार प्रकाशित होता है। जैसे कि आपका ईयर बुक है वो भी एक बार प्रकाशित होता है, पर ईयर बुक और पंचांग में फ़र्क है क्योंकि वो एक साल पीछे की आपको जानकारी देता है, जबकि जो पंचांग है यानी एल्मेनाक यह एक साल आगे की आपको इन्फॉर्मेशन देता है। तो जैसे 2022 का अगर हम पंचांग देखेंगे तो और भारत में अधिकतर लोगों के घरों में आपको ये मिलेगा, लोग रखते हैं, क्योंकि जिनका भी ग्रहों में ग्रहण से किसी भी इस तरह की चीज़ों से जिनका भी इंटरेस्ट है वो लोग अपने घर में रखते हैं, जिनको व्रत रखना है, कुछ तो पूजा पाठ इस तरह की चीज़ों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और यह बेसिकली यह मूल रूप से महीनों का कैलेंडर है। अगर हम, जैसा कि मैंने बताया कि वार्षिकी जो है वो पिछले साल गत वर्ष क्या क्या हुआ उसका उसकी जानकारी हमें देता है, पर पंचांग में आपको इस पूरे साल में क्या क्या होगा इसकी जानकारी कि कब सूर्य ग्रहण लगेगा, कब चंद्र ग्रहण लगेगा, ग्रहों की गति, कब सनसेट होगा, किस दिन कितने बजे, ये पूरी जानकारी आपको इस पंचांग के मदद से मिल सकती है। मान लीजिए आज सितंबर है और मुझे देखना है कि 14 नवंबर को कितने बजे सूर्योदय होगा और कितने बजे सूर्य सूर्यास्त होगा, तो मैं पंचांग की मदद से वह देख सकती हूँ कि कितने बजे सूर्योदय और सूर्यास्त होगा। तो अगर पंचांग के उदाहरण देखा जाए, जो इंटरनेशनल कुछ पंचांग हैं, तो Warren Almanac and Book of Facts 2022 और वाइटेकस एल्मेनाक 2021। इस साल यह यूके से पब्लिश होता है। इस साल इसका पब्लिकेशन नहीं हुआ है 2022 में, क्योंकि कोरोना की वजह से कुछ पब्लिकेशन हाउस पे काफ़ी असर आया, तो उन्होंने इस साल इसका 2022 का प्रिंट नहीं किया है। एक अलग और हमारा एक और रेफरेंस सोर्स जो कि है हस्त पुस्तिका यानी हैंडबुक जिसको हम कहते हैं। तो हैंडबुक या हस्त पुस्तिका शब्द की उत्पत्ति जर्मन भाषा के शब्द हैंडबुक से हुई, जिसका अर्थ है ऐसी लघु पुस्तक जिसमें उपयोगी तथ्य होते हैं तथा जो विशिष्ट सूचना या विषय के बारे में निर्देश प्रदान करती है। जो विषयगत हस्त पुस्तिका जैसे सब्जेक्ट हैंडबुक मूल रूप से विषय पर संक्षिप्त तथ्यों की सूचना प्रदान करती है, जैसे कि हैंडबुक ऑफ लिपिड बाइलेयर्स। तो जो हैंडबुक भी होते हैं जिनको हम कह रहे हैं, जैसा कि इसमें भी संक्षिप्त यानी कोई भी सब्जेक्ट के बारे में आपको हैंडबुक ऑफ एजुकेशन है, हैंडबुक ऑफ साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, हर तरह की आपको हैंडबुक मिलेंगे, जो कि ये भी रेफरेंस सोर्स होते हैं, रेफरेंस मटेरियल होते हैं और लाइब्रेरी में इनको रखा जाता है। कई बार इनका भी बहुत वॉल्यूम बड़ा होता है कि कई सेट के होते हैं, एक किताब भी हो सकती है और कई वॉल्यूम का सेट भी हो सकता है। तो इसमें भी बेसिकली संक्षिप्त जिसको आप कहते हैं कि ब्रीफ डिस्क्रिप्शन होता है किसी भी इंफॉर्मेशन के बारे में, और या आगे के लिए आपको निर्देश देती है कि आप अगर किसी बारे के विषय के विषय में आप पढ़ रहे हैं और उसके बारे में आपको बहुत डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो कहाँ से आप ले सकते हैं। धन्यवाद।